Hi friends, I am Lalit, welcome back my YouTube channel Tricky lalit. Friends, आज हम लोग एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है human eye मीन्स मानव नेत्र। ये जो हमारा टॉपिक है ये बहुत सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके आने वाली यूपी बोर्ड परीक्षाओं के लिए, क्योंकि जो हमारा मानव नेत्र है ये प्रॉपर एक चैप्टर है, क्लास टेंथ फिजिक्स का सेकंड चैप्टर है। यहाँ से एक क्वेश्चन पेपर में ज़रूर आता है जो सात नंबर का पूरा आता है कि मानव नेत्र का सचित्र वर्णन करो, तो उसी को आप हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके सामने मानव नेत्र का नामांकित चित्र बना है, क्योंकि जो प्रश्न आता है वो सचित्र वर्णन कहने को करेगा, तब आपको चित्र भी बनाना पड़ता है। चित्र आप अच्छे से नहीं देखेंगे तो आप उसको बना नहीं सकते हैं। तो देखते हैं हमारा चित्र जैसा कि बना हुआ है। तो सबसे ऊपरी वाले परत को हम लोग कहते हैं दृष्टिपटल, और हमारा जो पीछे होता है ये होता है हमारे दृक् तंत्रिका। इसके अंदर जो आपको दिखाई पड़ रहा होगा डॉट डॉट करके कुछ बना हुआ है, इसको हम लोग कहते हैं कांचाभ द्रव। उसके बाद यहाँ दो लाइनों से बना हुआ है जो क्रिस्टल लेंस के थोड़ा सा पीछे है, इसको बोलते हैं हम लोग पश्चामी पेशियाँ। उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर हल्का सा छिद्र हुआ है, इसको बोलते हैं पुतली। छिद्र के पीछे जो हमारा भाग है इसको बोलते हैं स्वच्छ मंडल। और यहाँ से जो भाग हमारा कार्निया के पास है इसको बोलते हैं परतरिका, यानी रक्त स्वच्छ मंडल को हम लोग कार्निया भी बोलते हैं। और यहाँ से जो हमारा भाग है इसको बोलते हैं परितारिका। यहाँ पर पुतली के बगल हल्का उभरा हुआ भाग होता है जिसे हम लोग नेत्रोद बोलते हैं। और यहाँ पर जो आपको रेड कलर का दिखाई पड़ रहा है ये हमारा होता है क्रिस्टली लेंस। ये हो गया हमारा human eye यानी मानव नेत्र का नामांकित चित्र। अब हम लोग देखेंगे कि होता क्या। सबसे पहले बात करें मानव नेत्र की, तो हमको पता है कि मनुष्य के शरीर में पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं। पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं, उसमें कौन-कौन सी होती हैं? पहला हमारा होता है आँख, फिर होता है हमारा नाक, उसके बाद आता है हमारा मुंह, फिर जीभ, उसके बाद आता है हमारा त्वचा। ये हमारे पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं। इसमें आँख का काम होता है हमारा देखना, नाक का काम होता है किसी चीज़ की सुगंध लेना, मुंह का काम होता है किसी चीज़ का स्वाद लेना, जीभ का काम होता है स्वाद लेना, और त्वचा का काम होता है हमारा किसी चीज़ को स्पर्श करके बताना, मीन्स छूकर बताना। उसमें आँख के बिना हम किसी भी चीज़ को सूंघ कर बता सकते हैं कि उसकी सुगंध कैसी है, खा कर बता सकते हैं जीभ के द्वारा कि उसका टेस्ट कैसा है, और त्वचा के द्वारा उसको छू कर बता सकते हैं कि वो छूने में कैसी दानेदार है या चिकनी है। इतनी चीज़ तो हम अपनी और ज्ञानेंद्रियों से कर सकते हैं, बट जो आँख होता है इसका मेन इंपॉर्टेंट कार्य होता है कि उसके रंग को भांपना, ये माँ आँख के द्वारा ही होता है। किसी भी चीज़ को अगर हम देखेंगे, अगर आँख बंद करके देखेंगे तो हम उसको नहीं बता सकते हैं किस रंग की है या किस टाइप की है। इसीलिए आँख का मनुष्य के जीवन में बहुत ही ज़्यादा प्रयोग माना गया है। तो आँख की अगर बात करें तो आँख सभी जीवधारियों में पाई जाती है। तो हम लोग डिस्कस करेंगे हमारा जो आँख होता है वो किस प्रकार का होता है और आँख के हमारे कितने प्रकार होते हैं जिनको पेपर में लिखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। परिभाषाओं को समझने से पहले हम लोग जरा अपने डायग्राम के अनुसार जो हमारी हेडिंग है इनको थोड़ा-थोड़ा सीख लेते हैं। तो सबसे पहली बात आती है दृष्टिपटल की, कि जो हमारे नेत्र में दृष्टिपटल होता है यह कहाँ पर होता है। तो दृष्टिपटल नेत्र की सबसे ऊपरी सतह होती है। दृष्टिपटल जो होती है वो नेत्र की सबसे ऊपरी सतह होती है। उसके बाद हमारा आता है स्वच्छ मंडल। तो स्वच्छ मंडल को हम लोग कार्निया भी कहते हैं। तो दृष्टिपटल के अंदर एक पतली काले रंग की झिल्ली लगी होती है जिसे हम लोग स्वच्छ मंडल कहते हैं। उसके बाद बात करें हम लोग पुतली की, तो कार्निया सॉरी क्रिस्टीन लेंस के ठीक सामने एक खाली स्थान या खाली बिंदु छोटा सा होता है जिसे हम लोग पुतली कहते हैं। तो इतना समझ में आ गया ना। उसके बाद बात करें कांचाभ द्रव की, तो नेत्र के अंदर खाली स्थान पर कुछ द्रव्य भरा होता है जिसे हम लोग कांचाभ द्रव्य कहते हैं। उसके बाद बात करें क्रिस्टीन लेंस की, तो क्रिस्टीन लेंस का कार्य होता है कि प्रकाश का जो किरण आता है हमारी आंखें में, आंखों में प्रवेश करता है, जो प्रकाश आता है उसको अपवर्तन करके रेटिना पर भेजना ही इस क्रिस्टीन लेंस का कार्य होता है। उसके बाद जो हमारा ये दृक तंत्रिका होता है इसका कार्य होता है कि जो हमारा नेत्र पर प्रतिबिंब बना उसका मानचित्र मीन्स उसका चित्र मस्तिष्क तक ले जाना, ये हमारा दृक तंत्रिका का कार्य होता है। अब हम लोग थोड़ा जानेंगे कि हमारे जो नेत्र लेंस के मेन पॉइंट हैं जिसको हमको पेपर में लिखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिससे हमारे नंबर बनते हैं, वो हम लोग हेडिंग को अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा है सबसे पहले मानव नेत्र। तो मानव नेत्र इसको इंग्लिश में कहते हैं human eye. आप लोग पहले ही जान चुके हैं मानव नेत्र को इंग्लिश में कहते हैं human eye. तो सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा मानव नेत्र हेडिंग डाल के उसमें लिखना पड़ेगा सभी प्राणियों में नेत्र पाए जाते हैं, ये फोटो कैमरे की भांति कार्य करते हैं। आप इसको आगे बढ़ा के भी लिख सकते हैं कि मानव नेत्र से हम अपने आस पड़ोस के रंग बिरंगे संसार को देखते हैं। उसके बाद बात आती है हमारी नेत्र के भाग यानी पार्ट ऑफ आइज। तो पहले हमारी हेडिंग आती है दृष्टिपटल। जैसा कि हमने आप लोगों को बताया कि दृष्टिपटल जो होती है वो नेत्र की सबसे बाहरी सतह होती है। तो यहाँ पर आपको ऐसे लिखना है कि यह, यह मतलब क्या, नेत्र, नेत्र खोखले गोले के समान होता है जो बाहर से एक पारदर्शी परत से ढका होता है। इस परत को दृष्टिपटल कहते हैं। आपको इस प्रकार से लिखना है कि जो आपका मानव नेत्र होता है खोखले गोले के समान होता है जो बाहर से एक अपारदर्शी परत से ढका हुआ होता है। इस परत को दृष्टिपटल कहते हैं। ये हो गई आपकी पहली हेडिंग। दूसरी हेडिंग है आपकी रक्तक पटल। रक्तक पटल क्या होगा, दृष्टि के अंदर से एक झिल्ली लगी होती है, इसे रक्तक पटल या कार्निया भी कहते हैं। मैंने अभी आपको बताया ना कि दृष्टि पटल के अंदर, दृष्टि पटल के अंदर ये जो काली झिल्ली लगी होती है, ये वाली झिल्ली, इसको ही हम लोग कार्निया बोलते हैं या इसको हम लोग दृष्टि पटल भी बोलते हैं। तो इतना समझ में आ गया ना। देखते हैं हमारी अगली इंपॉर्टेंट हेडिंग कौन सी है। अगली हेडिंग है हमारी पुतली। तो पुतली आइरिस के बीच में एक छोटा छिद्र होता है जिसे हम लोग पुतली कहते हैं। और पुतली की एक खास विशेषता होती है जिसको आप लोग याद रखना कि पुतली अंधकार में अपने आप बड़ी हो जाती है तथा सूर्य के प्रकाश में अपने आप छोटी हो जाती है। तो आपसे अगर कोई पूछेगा कि मनुष्य के शरीर का ऐसा कौन सा अंग है जो अंधकार में अपने आप बड़ा तथा सूर्य के प्रकाश में अपने आप छोटा हो जाता है, उसे हम लोग पुतली कहते हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। अगला जो हमारी हेडिंग है वो है हमारी नेत्र लेंस। कि नेत्र लेंस किसे कहते हैं? तो पुतली के ठीक पीछे पारदर्शी ऊतकों का बना उत्तल लेंस होता है जिसे हम लोग नेत्र लेंस कहते हैं। उत्तल लेंस और अवतल लेंस के हम बारे में हम लोगों ने पहले चैप्टर में अच्छे से डिस्कस कर लिया है, क्योंकि जो हमारा पहला चैप्टर था फिजिक्स का क्लास टेंथ का, वो था प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन, जिसमें उत्तल लेंस अवतल लेंस को बहुत डीपली डिस्कस कराया गया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में जाकर आप वो वीडियो देख लें, आपका उत्तल लेंस अवतल लेंस अच्छे से डिस्कस हो जाएगा। तो ये हो गई पहली हमारी चार इंपॉर्टेंट हेडिंगें जिसको आपको पेपर में लिखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये नेत्र के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाग हैं। नेत्र के वैसे होते तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाग है, बट सब लिखना संभव नहीं हो पाता है क्योंकि सब लिखना बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए हम लोग मेन मेन हेडिंग लिखते हैं जिसको एग्जामिनर अच्छे से चेक करता है, हमें पूरे के पूरे नंबर प्रोवाइड कराता है। तो देखते हैं हमारी पाँच नंबर हेडिंग कौन सी है। पाँच नंबर आपकी हेडिंग है कांचाभ द्रव। तो लिखा है कार्निया एवं नेत्र लेंस के बीच में खाली स्थान में एक पारदर्शी द्रव भरा होता है जिसका अपवर्तनांक एक पॉइंट तीन तीन छः होता है, इसे काचाभ द्रव कहते हैं। यानी कार्निया एवं नेत्र लेंस के ठीक बीच में खाली स्थान में एक पारदर्शी द्रव भरा हुआ होता है जिसे हम लोग कांचाभ द्रव कहते हैं। अब यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है, कभी-कभी पेपर में पूछ लिया जाता है कि काचाभ द्रव का अपवर्तनांक कितना होता है, तो आपको याद रखना है काचाभ द्रव का अपवर्तनांक एक पॉइंट तीन तीन छः होता है। ये आपको याद रखना ही रखना है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगली बात करें हम लोग अगली हेडिंग की, तो अगली हेडिंग है हमारी पीत बिंदु। पीत बिंदु क्या होता है? लेंस के मुख्य अक्ष रेटिना को जिस बिंदु पर काटती है उसे पीत बिंदु कहते हैं। यानी पीत बिंदु वो होता है कि लेंस के मुख्य अक्ष रेटिना को, रेटिना पर हमारा क्या बनता है, आपको याद रखना है कि आपसे कोई पूछेगा कि जो प्रतिबिंब होता है वो कहाँ पर बनता है, तो वो रेटिना पर बनता है। तो लेंस के मुख्य अक्ष रेटिना को जिस बिंदु पर काटती है उसे पीत बिंदु कहते हैं। इतना समझ में आ गया ना। अब हमारी आखिरी हेडिंग है सात नंबर हेडिंग, अंध बिंदु। जिस स्थान में प्रकाश तंत्रिकाएं रेटिना को भेद कर मस्तिष्क को जाती हैं उसे अंध बिंदु कहते हैं। यानी कि जिस स्थान पर प्रकाश तंत्रिकाएं रेटिना को काट कर मस्तिष्क में प्रवेश करेंगी उसे अंधबिंदु कहते हैं। अंधबिंदु का कार्य होता है, यानी कि हमारी जो ये तंत्रिकाएं होती हैं इनका कार्य होता है, जो हमारा प्रतिबिंब होता है उसके संकेत को मस्तिष्क तक पहुंचाने का कार्य जो करता है वो हमारी तंत्रिकाएं करती हैं। और जिस प्रकार का हमारा चित्र बनता है, इमेज बनता है, वो हमारे मस्तिष्क में बताती है कि इस प्रकार का चित्र या इमेज बना है। तो ये सात हेडिंग आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्हीं को आपको याद करना है और अपने आप भी बढ़ा के लिख सकते हैं क्योंकि मैंने डायग्राम को बहुत अच्छे से समझाया है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना।